Hey guys welcome back. Last video में हमने अपेंड मेथड को यूज़ करके किसी भी लिस्ट में कुछ भी आइटम ऐड करना था तो हम उसे कैसे करते थे वो हमने लास्ट वीडियो में देखा था। आज हम ऐड ही करने का मेथड देखेंगे कि हम लिस्ट में और आइटम कैसे ऐड कर सकते हैं और किस तरीके से और ऐड कर सकते हैं। तो अपेंड मेथड में क्या था, अपेंड मेथड में कोई भी चीज़ लास्ट में ऐड होती थी, पर अगर हमें किसी भी चीज़ को बीच में या कहीं और स्पेसिफिक एरिया में ऐड करनी हो तो हम उसे कैसे करेंगे, हम उसके लिए आज मेथड पढ़ेंगे Insert Method और Extend Method के बारे में। तो सबसे पहले हम एक लिस्ट बनाते हैं और लिस्ट का नाम रखते हैं वॉवेल, V O W E L, और उसमें हम पास करते हैं ए ई ओ यू। ओके, तो अभी तक हमारा एक वॉवेल नाम का लिस्ट बन चुका है जिसमें हमारे स्टोर है ए ई ओ यू। हम यहाँ पे आई स्टोर नहीं करवाए हैं जो कि इंडेक्स पोजीशन नंबर टू में हो। तो अगर हमें अभी इसमें आई स्टोर करवाना है तो अभी तक हम सिर्फ और सिर्फ अपेंड मेथड के बारे में पढ़े हैं कि अपेंड मेथड को यूज़ करके हम कैसे स्टोर करवा सकते हैं और कुछ चीज़। अपेंड मेथड को अगर यूज़ करेंगे तो आई लास्ट में स्टोर होगा, लेकिन हमें अभी अगर यहाँ पे बीच में स्टोर करवाना है तो हम उसे कैसे करवाएंगे, हम उसे देखेंगे। सबसे पहले हम प्रिंट करवाते हैं वॉवेल को, और मैं इसे सेव करके अगर रन करूं तो ये देखिए अभी तक हमारा लिस्ट प्रिंट हो चुका है ए ई ओ यू। अब हमें स्टोर करवाना है आई, वो भी इंडेक्स नंबर टू में। तो हम उसके लिए क्या करते हैं, हम उसके लिए वॉवेल में एक मेथड यूज़ करेंगे, insert method, vowel dot insert. तो Insert Method में हमें दो आर्ग्यूमेंट पास करनी होती है। हम दो आर्ग्यूमेंट क्या-क्या पास करनी होती है हम वो भी देख सकते हैं। हम यहाँ पे python इंटरेक्टिव शेल में जाते हैं और हम हेल्प कमांड को यूज़ करके डायरेक्ट लिस्ट डॉट इंसर्ट अगर करें तो यहाँ पे हमारे पास डिस्क्रिप्शन आ जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में क्या आया है, डिस्क्रिप्शन में आया है Insert Method में सबसे पहले हमें सेल्फ डालना पड़ता है। सेल्फ क्या होता है, सेल्फ हम इसको बोल सकते हैं, जैसे वॉवेल है इसे हम सेल्फ बोलते हैं। सबसे पहले हम इसे डालना पड़ता है और उसके बाद इंडेक्स डालना पड़ता है। इंडेक्स क्या चीज़ का, इंडेक्स उस जगह का जहाँ पे हमें वैल्यू इंसर्ट करनी है। उसके बाद हमें क्या करना होता है, उसके बाद हमें वैल्यू देनी होती है, ऑब्जेक्ट मतलब वैल्यू देनी होती है जो कि हम इस वाले इंडेक्स में पास करेंगे। तो अगर आपको कोई भी मेथड को यूज़ करना हो तो सबसे पहले आप ऐसे डिस्क्रिप्शन में जाके हेल्प कमांड यूज़ करके फिर ऐसे कीजिए और तब जाके आप कोई भी मेथड यूज़ करें। मैं इसे क्लियर करता हूँ। अब हम क्या करते हैं, Insert Method के बारे में हमें मालूम चल गया। सबसे पहले हमें इंडेक्स देनी होती है, हम यहाँ पे इंडेक्स देते हैं जीरो वन और टू। सेकेंड इंडेक्स में हमें डालनी है आई। और अब हम इसे सेव किए और अब हम यहाँ पे प्रिंट करवाए वॉवेल को। अब हम इसे सेव करके रन किए तो ये देखिए हमारे पास लास्ट में ऐड नहीं हुआ है इस बार, इस बार हमारे सेकंड पोजीशन में आई इंसर्ट हो चुका है। तो ये था Insert Method. अब आप सोच रहे होंगे कि हम Insert Method यूज़ करें या अपेंड मेथड यूज़ करें किसी भी आइटम को ऐड करने के लिए लिस्ट में। तो ये पर्सनल प्रेफरेंस है और आपको प्रोजेक्ट बाय प्रोजेक्ट आपको जितने बार यूज़ करेंगे आपको पता चल जाएगा कि हमें क्या यूज़ करना है, क्योंकि कई बार आपको किसी भी आइटम को लास्ट में ऐड करना होता है तो उसके लिए आप बार बार यहाँ इंडेक्स चेंज ना करके आप उसके लिए अपेंड मेथड को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको स्पेसिफिक जगह में कहीं पे ऐड करनी हो कुछ चीज़ तो उसके लिए आप Insert Method को यूज़ कीजिए। तो ये था Insert Method. आई होप आपको Insert Method समझ में आया होगा। अब हम Extend Method के बारे में जानते हैं। Extend Method क्या होता है? Extend Method कोई भी लिस्ट को Extend करने के लिए यूज़ होता है। अगर मान के चलिए हमारे पास दो लिस्ट है, हमारे पास नेम नाम के लिस्ट है, मान के चलिए name is equal to list के अंदर हम लिखेंगे हर्ष, सेकंड में लिखेंगे यश। हम यहाँ पे अभी दो ही आइटम लेते हैं और हम यहाँ पे एक पॉइंट्स नाम के वेरिएबल बनाते हैं जिसमें हम लिस्ट स्टोर करेंगे पॉइंट, कि हमारा हर्ष जो है उसका पॉइंट कितना है और हमारा यश जो है उसका पॉइंट कितना है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं हर्ष का पॉइंट वन है और यश का पॉइंट टू है। अगर हमें इन दोनों लिस्ट को ऐड करना हो तो हम उसे कैसे कर सकते हैं? हम उसके लिए सिंपली क्या कर सकते हैं, हम उसके लिए सबसे पहले क्या काम कर सकते हैं, हम नेम प्लस पॉइंट ये कर सकते हैं और हम इसे प्रिंट करवा सकते हैं। ये देखिए हमारे पास आइटम ऐड हो चुका है हर्ष यश वन टू। तो हम सिंपली ऐसे भी ऐड कर सकते हैं और हम चाहें तो हम Extend Method को यूज़ कर सकते हैं। Extend Method को यूज़ कैसे करते हैं? Extend Method में सबसे पहले हमें बताना पड़ता है कि हमें किस चीज़ में ऐड करना है। अगर हमें पॉइंट में ऐड करना है तो सबसे पहले पॉइंट लिखना पड़ेगा, और अगर हमें नेम में ऐड करना है तो हमें लिखना पड़ेगा नेम। तो अगर हमें यहाँ पे नेम में ऐड करना है तो हम यहाँ पे लिखेंगे नेम डॉट Extend, और Extend Method में हमें बताना है कि हमें क्या ऐड करना है, तो हमें यहाँ पे पॉइंट नाम का जो वेरिएबल है हमें उसे ऐड करना है। और अब अगर हम प्रिंट करवाए नेम को और सेव करके रन किए तो ये देखिए हमारे पास सेम टू सेम आंसर आया, जो कि हम प्लस साइन को यूज़ करके करते थे, वही चीज़ हमारे पास यहाँ पे आंसर आया। हम चाहें तो यहाँ पे ये यूज़ करें और हम चाहें तो यहाँ पे ये यूज़ करें। अब अगर आप सोच रहे होंगे कि हम ये काम अपेंड मेथड को यूज़ करके भी कर सकते थे, तो अपेंड मेथड को अगर हम यूज़ किए इन दोनों को ऐड करने के लिए तो हाँ हम वो कर सकते हैं, लेकिन उसका आउटपुट क्या आएगा आप वो देखिए। हम चाहें तो अगर नेम डॉट अपेंड और अपेंड मेथड में हम पॉइंट डालें और हम इसमें प्रिंट करवाते प्रिंट करवाते नेम को, और अब मैं इसे अगर सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास लिस्ट के अंदर और एक लिस्ट प्रेजेंट हो चुकी है जिसके अंदर हमारे पास वन टू है और जो कि ये लिस्ट था नेम पॉइंट वाला जो लिस्ट है वो हमारे नेम नाम के लिस्ट में अपेंड हो चुकी है। तो Python में लिस्ट के अंदर भी लिस्ट प्रेजेंट हो सकती है, लेकिन अगर हम यहाँ पे Extend Method को यूज़ करें तो हमारे पास तो हमारे पास लिस्ट के अंदर लिस्ट नहीं आएगी, हमारे पास ये टूट के आएगी, ये वाली लिस्ट टूट के यहाँ पे आएगी। तो ये डिफरेंस होता है अपेंड मेथड और Extend Method में। हम चाहें तो अगर हम Insert Method यूज़ करके इन दोनों लिस्ट को ऐड करें तो भी हमारे पास आउटपुट क्या आएगा, आप देखिए। हम यहाँ पे Insert Method को यूज़ करते हैं, name dot insert. Insert method में हमें सबसे पहले आर्ग्यूमेंट देना होता है कि हमें कौन से पोजीशन में डालना है। तो हम यहाँ पे वन पोजीशन में सेकेंड लिस्ट को डालते हैं, पॉइंट नाम के लिस्ट को, और हम उसके बाद प्रिंट करवाते हैं नेम को। और मैं इसे सेव करके अगर रन करूं तो ये देखिए हमारे फर्स्ट पोजीशन में ये पूरे की पूरी लिस्ट ऐड हो चुकी है। तो अगर हमें कोई भी लिस्ट को तोड़ के ऐड करवाना हो तो हम उसके लिए Extend Method यूज़ करते हैं, और अगर हमें किसी भी लिस्ट को एज इट इज़ लास्ट में ऐड करना हो तो हम उसके लिए अपेंड मेथड यूज़ करते हैं, और अगर हमें किसी स्पेसिफिक पोजीशन में किसी भी लिस्ट को अपेंड करवाना हो तो उसके लिए हम Insert Method को यूज़ करते हैं। तो आई होप आपको अभी तक लिस्ट में ऐड करने का प्रोसीजर मालूम चल गया होगा और आपको डीप नॉलेज आ चुकी होगी कि हम लिस्ट में Insert Method को क्यों यूज़ करते हैं, हम लिस्ट में Extend Method को क्यों यूज़ करते हैं और हम लिस्ट में अपेंड मेथड को यूज़ क्यों करते हैं। तीनों मेथड अपने अपने जगह ऐड करने का ही काम करते हैं, लेकिन तीनों मेथड अपने अलग-अलग तरीके से लिस्ट में ऐड करते हैं आइटम को। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thank you for watching this video and please like my video and subscribe to my channel for more quality content.